हलो स्टुडेंट्स तो आज हम यहां पे जो सीवेस से नहीं का एडलाइन जारी की है जो हमारा जो कोरोना के कोडिंग जो रिवाइजड सिलेबस को यहां पर बताया है उसको हम फ़र अंडरस्टेंड करने कोशिश करेंगे तो आप यह ध्यामक हैं यह सीवेसरी क्लास 10 बॉर्ड इंग्लिश इंग्लिश लेंग्वेज और लिट्रेचर कोड नमबर 184 है यहने क्लास 10 2020-21 का जो सीवेसर से हम दिसकर्स करने वाले है तो स्टुडेंट्स सबसे पहले हम यहां पर एक बात समझने ही कोशिश करते हैं कि कि इसमें हमारी पेपर्स में क्या-क्या आता है और इसी कौन कोशी चीजें हैं जो इस बार बॉर्ड ने उनको डिलीट किया हुआ है ठीक है तो हम यहां से स्टार्टिंग से मेंशन करते हैं कि पार्ट ए जो होता है जिसे आपके पार्ट ए होगा वो रिडिंग सेंक्षन का होगा इसमें नंबर वन मल्टिपल चोईस क्वेस्टन बेस्ट ओंडिस्कर्सिव पैसे जो 450 वर्ड तू टेस्ट इनफरेंस इवल्वेशन और वोकेबलरी 10 out of 12 questions to be answered यहाँ पर फर्स्ट जो point है उसे बदाय गया है कि एक passage आएगा उस passage में से आपके सामने 12 questions आएंगे 12 questions आएंगे और आपको 10 solve करने पड़ेंगे और यह सब 1-1 marks के questions होगे तो 10 marks का एक passage होगा यह पैसेज आपको solve out करना पड़ेगा reading section के according हम यहाँ बात कर रहे है second जो है वो भी है कि multiple choice questions best on a case best factual passage with visual input statistical data chart etc तो यहाँ पर एक और पर परिग्राफ आएगा student और उसके लिए भी आपको 12 questions होगे और आपको 10 attempt करने पड़ेंगे तो यह दो passage जो है वो part 1 के according आ रहे है उसके आगे अगर हम बात करते हैं तो literature text book की बात करेंगे तो two length of two passages to be 700, 750, 100 तो यहाँ पर देखते हैं कि multiple choice questions based on an extract from drama, prose to test, inference, evaluation and vocabulary any one out of two extract to be done यहाँ पर भी आपको दो अंश दी होंगे और आपको एक करना है उसका आपको answer देना पड़ेगा second जो है multiple choice questions based on an extract from poetry यह poetry section से questions आएंगे और दो में से आपको एक का answer यहाँ पर provide करना पड़ेगा grammatical portion के अगर हम बात करें students तो grammar में 10 multiple choice questions out of 12 to be answered हमें 12 में से 10 के answer देने हैं and questions will be best on the following अब यहाँ पर कुछ topics दप्राइगा है grammatical portions में उनसे related questions आपको वहाँ पर paper में देखने को मिलेंगे नमबर वन 10th model subject verb conquered reported speech reported speech में 3 types रता है commands and requests statement and questions and fifth है determiner यहाँ पर लास्ट यह जो cbse 10th board के students ने जब paper दिया है तो उनके passive voice भी था clauses था and preposition था लेकिन इस बाग जो course कम किया cbse ने तो उसके वे grammatical portions में 3 चीज़े delete करी है use of passive voice पैसिवइस को अटा दिया गया है clauses इनको अटा दिया गया है and preposition इनको अटा दिया गया है it means आप जब इस बाग त्यारी करेंगे paper की तो आपको यह चीज़े बिलकुर भी नहीं पढ़नी है आपको उपर के जो topics है tense, models, subject to a concert, reported speech, commands and requests, statements, questions, determiners आपको यह चीज़े भी पढ़नी है और इनी पर best आपके questions के answer वहाँ पर आपको answers put up करने है questions put up करने है next part b है students subjective questions, 40 marks, writing skill के according formal letter आएगा जो best on a given situation one out of two questions to be answered यहाँ पर दो questions आएँगे उनमें आपको एक करना पड़ेगा एक letter लिखना पड़ेगा सेकिन एक writing है analytical paragraph की वह भी आपके एक outline दी हुई होगी किसी भी data की chat related one out of two यहाँ भी आपको two में से दो आएगी में से एक आपको foot up करना है आपके करना है उसका answer देना है इससी प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं तो literature के जो writing skill के according to literature का part है उसमें कुछ questions आपके सामने रखे गए हैं जैसे कि four out of six short answer type question to be answered in 20-30 words each from first flight and footprint तो यहाँ पे एक बात हमेशे ध्यान रखें रखें आपके आपके course में बढ़ प्रिसले साल के तरह दो books हैं एक तो first flight और एक है supplementary book footprints without feet अब इसमें से आपके सामने दोनों books में से दोनों books में से आपके सामने छे-छे questions आएंगे और आपको दोनों books जो छे से जो question है मतलब 6 question ही six question ही आपके first flight में साएंगे और six question ही footprints without feet में साएंगे और आपको दोनों के 4 questions attempt करने हैं कितने words में 20-30 words में इसमेंस ही हो किसकते हैं कि first flight में six questions होंगे जिसमेंसे आपको 4 attempt करने उसे पगाब footprints में से six questions आएंगे तो four attempt attempt करने in 20-30 words आगे बढ़ते हैं four out of six short answer type questions to be answered in 40-50 words each from first flight and footprints without feet तो यहां पर आपको 40-50 words में answer देना है तो short answer से जिसमें बोलेंगे six questions आएंगे उसमें से four attempt करने और answer देना है 40-50 words में okay and footprints without feet two out of three from first flight and two out of three from footprints तो इस जो six questions आएंगे उसमें से आपको first flight के three तीन आएंगे उसमें से दो आपको answer करने और footprints की जो book है उसमें से आपके three questions आएंगे उसमें से आपको two attempt करने है that mean जो 40-50 words है इनमें total six questions आएंगे three first flight के और three footprints without feet के तो आपको दोनों के three में से two to attempt करने है यह literature portion और writing skill का हमारे questions हो गए now one out of two long answer type question from first flight to be answered to be answered in about hundred and hundred and twenty words each to exercise creativity imagination extrapolation beyond the text and across in the text this can be passage best question taken from a situation plot from the text अब text के according long answer का question आएगा तो वो भी आपको first flight से होगा और वो आपको उहां पर attempt करना पड़ेगा इसी प्रकार one out of two बत्र यहां पर उपर भी दो question है उन्में से एक attempt करना है long answer में भी and footprints में से भी long answer में दो आएंगे तो आपको attempt करना पड़ेगा उसे भी आपसे किसी भी particular subject की chapter की theme के question हो सकता है plot के according अधी character sketch के according आपको answer माँ पर question रखा जाएगा और आपको answer पर करना पड़ेगा की तरफ से आपको दो बुक प्रवाइड की जा रही है first flight and footprints without field आपी ध्यान रखें first flight जो है आपकी main book है और footprints without field आपको supplementary radar रहेगी तो इसमें से students जो इस बार डिलीट किया है जो syllabus reduce की आपको देखें कि how to tell wild animals, trees, fog, मिजबिल दा ओटर, four and grey-grey ये chapter इस first flight की book में हमें study नहीं करने है दिये तो होंगे because book के अंदर है लेकिन हमें इस बार ये बिल्कुल भी study नहीं करने है उसी प्रकार से footprints without feet जो supplementary है, reader है उसमें जो हमें नहीं पढ़ना है the midnight visitor, the question of trust, the book that saved the earth ये तीन चेप्टर हमें इस बार study नहीं करने तो आप ये सब इस सारी चीज़े ध्यान रखें कि हमें कौन-कौन से chapters पढ़ने और कौन-कौन से chapter नहीं करने, first flight में इन chapters को छोड़ करके, इनमें से fourth of such poem है और एक prose है और नीचे भी सारे prose ही है तो आपको इनको बिल्कुल भी नहीं करना है और जो rest part है हमें उनको study करना है, उसी प्रकार से grammatical portion में भी आपको passive voice, closest and preposition को बिल्कुल भी study नहीं करना है तो यह था हमारा हमने आप यहां पर discuss किया है, CBSC के new revised syllabus के according जो class 10 रिकस साल का होने वाला है, thank you so much